यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भारत का एक और नया नमूना शामिल हो चुका है, thirty ninth UNESCO world heritage site. और भारत का रामप्पा मंदिर जो तेलंगाना के अंदर सिचुएटेड है, इस मंदिर को यूनेस्को की thirty ninth world heritage site के रूप में इसको शामिल किया गया है। ये मंदिर जो है तकरीबन 800 साल पुराना मंदिर है, जिसको Ramappa Temple के नाम से या ककतिया रुद्रेश्वर टेम्पल के नाम से, रुद्रेश्वर मंदिर के नाम से जाना जाता है। फेमसली इस मंदिर को Ramappa Temple के नाम से जाना जाता है। ठीक है, इस मंदिर का जो निर्माण था वो एक व्यक्ति थे, उनका नाम था रेचरा रुद्र। उन्होंने राजा गणपति देव जो थे गंगई डायनेस्टी के, उनके टाइम पर 1213 एडी के अंदर 1213 ईस्वी में इस मंदिर का निर्माण किया था। अब इस मंदिर का नाम रामप्पा क्यों पड़ा, तो इसको बनाने वाले जो वास्तुकार थे, उन वास्तुकार के नाम से या जो आर्किटेक्ट थे उनको बनाने वाले, उनका नाम था रमप्पा। 40 साल तक उन्होंने कठिन मेहनत की और 40 साल की मेहनत के बाद वो इस टेम्पल को यहाँ पे बना पाए। जो इमेजेस यहाँ पे देख रहे हैं तो ब्लैक सैंडस्टोन या काला जो बलुआ पत्थर होता है और उसी के साथ में रेड सैंडस्टोन का उपयोग करके इस मंदिर को बनाया गया। इसमें जितनी भी मूर्तियां हैं वो मूर्तियां लगभग लगभग सभी ब्लैक सैंडस्टोन से बनी है, जबकि बाकी जो स्ट्रक्चर है उसमें जो आपका ब्लू सैंड, आपका जो रेड सैंडस्टोन है, लाल बलुआ पत्थर है, उसका उपयोग भी इस मंदिर के अंदर आपको किया गया है। जब मार्को पोलो भारत आया उस समय उसने इस मंदिर को देखा और इस मंदिर को उसने चमकता हुआ तारा या एक ब्राइटनिंग स्टार के नाम से रिप्रेजेंट किया, क्योंकि जो पूरा मंदिर है वो एक स्टार के आकार में, एक तारे के आकार में बना हुआ है। और मार्को पोलो के विजिट के समय पे ये मंदिर उसी के कुछ समय पहले बना था, तो बहुत बेहतरीन मंदिर वो वहां पे था। उसको उसने सबसे चमकता हुआ तारा या एक ब्राइटनिंग स्टार के नाम से मार्को पोलो ने यहां पर आपको उसको रिप्रेजेंट किया था। और उसके बाद मार्को पोलो यहां से होता हुआ चाइना गया और चाइना से वापस लौटते हुए भी यहां से आपको निकला था। यहां पर जो मेन भगवान की जो पूजा की जाती है वो रामलिंगेश्वर टेम्पल है। रामलिंगेश्वर, वैसे जो लिंगेश्वर जो वर्ड है वो भगवान शिव के साथ में यूज किया जाता है, लेकिन यहाँ पर राम और लिंगेश्वर उनकी पूजा की जाती है। और ये मंदिर जो बना है वो आपका हमनकोड़ा करके एक पहाड़ी है, तो उस पहाड़ी के ऊपर ये मंदिर यहाँ पर आपको सिचुएटेड है। अब इस मंदिर की एक और खास बात यहाँ पर है कि यहाँ पर एक काले पत्थर का या ब्लैक जो सैंडस्टोन होता है उससे बना हुआ एक, एक नंदी यहाँ पर आपको बना हुआ, और ये जो नंदी है ये दुनिया के सबसे बड़े नंदियों में से इसको माना जाता है। और इसमें काले पत्थर को तराश के इस नंदी का निर्माण यहाँ पर आपको किया गया। आपको पता होगा भगवान शिव के साथ में हमेशा एक नंदी जो है, नंदी को विराजमान किया जाता है, नंदी भगवान शिव जो है उनका सवारी होता है। उसके बाद ये जो पूरा मंदिर है ये पहला तेलंगाना का ऐसा मंदिर है जिसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट में आपको शामिल किया गया है। इसकी दीवारों के ऊपर उसके जो पिलर्स है, कई सारे इसके अंदर पिलर्स है और उन पिलर्स के ऊपर कई सारी सुंदर सुंदर जो मूर्तियां हैं वो मूर्तियां इस पिलर्स के ऊपर यहाँ पर आपको इसके ऊपर उकेरी गई हैं। इसमें भगवान शिव के अलावा आपके हरि, सूर्य देवता और ऐसे कई सारे देवताओं की मूर्ति, लेकिन तीन जो प्रमुख भगवान इसके अंदर हैं, भगवान शिव, भगवान हरि और सूर्य देवता, और तीनों भगवानों के कारण, ये तीन प्रमुख देवों के कारण इस मंदिर को इट्स कॉल्ड द त्रिकुल्यम भी कहा जाता है। त्रिकुल्यम, त्रिकुटल्यम मतलब जहां पे तीन देवताओं की पूजा यहां पर आपको की जाती है। और मंदिर के अंदर और बाहर कई सारे हजार हजार आपके जो खंबे हैं या जो पिलर्स हैं, कई सारे पिलर्स यहाँ पे बनाए गए हैं। अब सबसे खासियत बात यहाँ पर इन पिलर्स की यह है कि मंदिर के अंदर से आप किसी भी एक मूर्ति से दूसरी मूर्ति को जब आप देखेंगे तो उनके बीच में आपको किसी प्रकार का कोई भी पिलर यहाँ पर आपको सामने नहीं आएगा, कोई भी आपके बीच में यहाँ पर आपको नहीं आएगा। तो किसी भी कॉर्नर से लेके एक कॉर्नर से दूसरे कॉर्नर पर जब आप देखेंगे तो बीच में कोई भी स्तंभ, कोई भी पिलर आपको मूर्ति देखने से नहीं रोक सकता। उसके अलावा इसके अंदर जो मूर्तियां हैं उनमें काफी नायाब नमूने बने हुए हैं, छोटी छोटी जो बारीकियां हैं, छोटी छोटी डिटेल जो है उनका इसके अंदर आपको ध्यान रखा गया है, चाहे वो मूर्ति के अंदर हो, चाहे मूर्तियों की आंखें हैं, हर तरीके से उनके हाव भाव सबको बहुत बारीक तरीके से इसके अंदर यहाँ पर आपको रिप्रेजेंट किया गया है। और कहीं कहीं तो कुछ जो आपके जो होल्स हैं वो सुई से भी बारीक यहाँ पे छेद है, तो इतनी महीन कारीगरी जो है उससे इस मंदिर का निर्माण यहाँ पर आपको किया गया है। अब मंदिर का अगर पूरा स्ट्रक्चर हम यहाँ पर आपको देखेंगे तो इसमें आपको पता चलेगा कि इसके अंदर जो पत्थरों का उपयोग किया जाता है, तो ऐसा बोला जाता है कि इसके अंदर जो पत्थर हैं वो कभी भी पानी में डूबते नहीं है। ऐसा इकलौता ऐसा मंदिर है जिसके अंदर इस प्रकार के हल्के पत्थरों से उसको बनाया गया, हल्के सैंडस्टोन से बनाया गया, जो कभी भी पानी के अंदर यहाँ पे डूबेगा नहीं। और पूरा जो है वो तारा के आकार का ताराकार मंदिर उसको बोला जाता है, स्टार पैटर्न बोला जाता है। जब हम इंडियन आर्ट एंड कल्चर पढ़ते हैं, टेम्पल आर्किटेक्चर पढ़ते हैं, तो वहां पर ताराकार समूह के बारे में हम जरूर बात करते हैं। उसके बाद यहाँ पे भगवान गणेश की जो है एक नौ पांच फीट ऊंची एक सुंदर सी यहाँ पर आपको मूर्ति है, जो उस समय के तेरहवीं शताब्दी के भगवान जो गणेश हैं उनके स्वरूप को दर्शाती है। उसी के साथ में मंदिर के नीचे की हम बात करें, मंदिर का जो बेस है, मंदिर के बेस में कई सारी जो बालू मिट्टी है या आपका जो सैंडस्टोन है, वो सैंड आपका जो रेत है वो रेत वहां पे भरा हुआ है। और उस रेत के कारण जो मंदिर है ये एक तरीके से आपका भूकंप रोधी है या एक तरीके से जो अर्थक्वेक प्रोन इस मंदिर को बनाया गया है। ये जो तकनीक है जिसके अंदर किसी भी मंदिर के बेस में, किसी भी बिल्डिंग के बेस में जब सैंडस्टोन भरी जाती है तो उस तकनीक को सैंडस्टोन तकनीक कहा जाता है कि जो भी अगर भूकंप आएगा तो रेत के द्वारा जो भी भूकंप के जो भी वाइब्रेशंस हैं उन वाइब्रेशंस को यहाँ पर एब्जॉर्व कर लिया जाएगा, मंदिर के स्ट्रक्चर तक वो चीजें नहीं पहुंचेगी। तो आप सोच सकते हो कि तेरहवीं शताब्दी में भूकंप से लड़ने के लिए, भूकंप से मिटिगेशन के लिए कितनी आधुनिक तकनीकें हमने उस समय यहाँ पर आपको विकसित की थी। और उसी के साथ में जैसा बताया कि तेलंगाना की पहली वर्ल्ड हेरिटेज साइट में इसको शामिल किया गया है। एक खुशी की बात और है कि भारत की एक और साइट आपका फोर्टीथ आपका जो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है वो भी शामिल हो चुकी। अगले वीडियो में हम उसमें चालीसवें विश्व धरोहर स्थल के बारे में अगले लेक्चर के अंदर हम बात करेंगे। और ये जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट की जो मीटिंग है वो चीन के अंदर ये मीटिंग यहाँ पर आपको होती है और उसके अंदर दुनिया के अंदर अलग अलग बाईस जो विरासतें हैं उनको विश्व धरोहर स्थल के अंदर यहाँ पर आपको शामिल किया गया। ओके, उसके अलावा Unacademy में मेरे कई सारे लेक्चर्स चल रहे हैं। Unacademy पर mppsc mains की तैयारी मैं आपको कंटिन्यू कर उसको शुरू कर चुका हूं, जहां पर आपका mppsc mains का पेपर वन, पेपर टू और पेपर थ्री, ये तीनों पेपर्स जो है वो तीनों पेपर्स मैं इसके अंदर आपको पढ़ा रहा हूं। अभी पेपर नंबर जो तीन है वो दो तारीख से शुरू होगा। पेपर नंबर पेपर वन का पार्ट बी है, इसमें इंडियन ज्योग्राफी ऑलमोस्ट मेरा हो चुका है, यूनिट नंबर तीन और पांच इसमें बचा हुआ है। उसी के साथ में आपका पेपर टू का कोर्स है जिसमें इंडियन इकोनॉमी अभी मैं आपको पढ़ा रहा हूं, पेपर टू का पार्ट बी कल से ही मैंने आपको शुरू किया है, मतलब ट्वेंटी सेवन से शुरू किया, तो दो ही लेक्चर उसके हुए हैं, इसको आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं। उसके अलावा अनअकैडमी प्लस अगर आप ज्वाइन करते हैं तो कई सारे बेनिफिट्स आपको मिलते हैं। प्लस Subscription के साथ में आपको मॉक टेस्ट और पीडीएफ नोट्स है, डाउट क्लियरिंग सेशन है। अब तो हम लोगों ने रेज हैंड का जो फीचर है वो प्री के साथ में आपका जो स्पेशल के साथ में जो आपकी जो प्लस के साथ में स्पेशल में भी हमने यहाँ पर आपको ऐड कर दिया है। उसी के साथ में Unacademy Subscription के साथ में और भी कई सारे कोर्सेज चल रहे हैं। अनअकैडमी स्कॉलरशिप टेस्ट है, जहां पर आप अगर टेस्ट देते हैं तो आपको फिफ्टी परसेंट तक डिस्काउंट मिल सकता है अगर आप टॉप टेन के अंदर, टॉप थ्री के अंदर आपको आते हैं। उसके अलावा Unacademy T twenty series, Unacademy MPG के ब्रह्मास्त्र, गुरु मार्गदर्शन सीरीज, उसके अलावा लास्ट मिनट रिविजन सीरीज जो ऑलरेडी हो चुकी है, आठ महीने का एक फाउंडेशन बैच, लक्ष्य सीरीज करके एमपीजीएस के लिए एक बैच है। ऐसे कई सारी बैचेस, एनसीईआरटी का कार्यक्रम वो पाठ्यक्रम है, विजय पथ करके एक सीरीज चल रही है, और जुलाई के अंदर कई सारे कोर्स और अगस्त के अंदर भी कई सारे कोर्सेज यहाँ पर आपको लॉन्च हो गए हैं। तो इन कोर्सेज को ज्वाइन करने के लिए आपको क्या करना है, इनको ज्वाइन करने के लिए आपको मेरा जो कोड है पवन लाइव वो यूज करना है। एक साल का Subscription it cost eight thousand eight hundred rupees, और अगर आप मेरा कोड यूज करते हैं तो इट कॉस्ट एट थाउजेंड आपका seven seven thousand nine hundred twenty rupees में कोर्स आपको एक साल का मिल जाएगा। उसके बाद अगर आप रोज अनअकैडमी पे लेक्चर्स देखते हैं तो आप मेरा कोड के साथ में अपने क्रेडिट पॉइंट जो है उनको भी रिडीम कर सकते हैं। क्रेडिट पॉइंट के साथ में इसका टोटल जो डिस्काउंट है वो आपको ट्वेंटी परसेंट होगा और सात हजार एक सौ अट्ठाईस रुपए में आप प्लस Subscription को परचेज कर सकते हैं। साथ ही बहुत ही जल्दी अनअकैडमी की जो प्राइस है वो बढ़ने वाली है। इसके पहले प्राइस बढ़े, आप अपना जो Subscription है उसको रिन्यू कर लीजिए या नया Subscription लेना हो तो जाकर आप परचेज कर सकते हैं। साथ ही एक और इंपॉर्टेंट प्रोग्राम यहाँ पे चला जिसमें अगर आप अभी प्लस Subscription खरीदते हैं तो एक साल के Subscription पे दो महीना और दो साल के Subscription पे आपको तीन महीने का एक्स्ट्रा बेनिफिट जो है अनअकैडमी पे मिलने वाला है। तो go and join the Unacademy. Thank you.